आज मैं फिर से बात करने वाला हूँ एसी सर्किट की, simple AC circuit. AC circuit कई प्रकार के हो सकते हैं। एक ऐसा सर्किट जिसमें केवल प्रतिरोध जुड़ा हो, एक ऐसा सर्किट जिसमें केवल इंडक्टेंस हो, एक ऐसा सर्किट भी हो सकता है जिसमें केवल कैपेसिटेंस हो, केवल धारिता हो, कैपेसिटर लगा हो। ऐसे सर्किट भी हो सकते हैं जो इनसे मिलकर बने हों, जैसे रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस के साथ मिलकर आर एल सर्किट, जैसे आर सी सर्किट, या एक एल सी आर तीनों से मिलकर बना सर्किट। तो मैंने पहले आर सर्किट की बात की थी, मैंने एक ऐसे सर्किट की बात की थी जिसमें केवल रेजिस्टेंस था। तब मैंने बताया था केवल रेजिस्टेंस वाले सर्किट में क्या होता है, प्रतिरोध वाले इस परिपथ में क्या होता है, वोल्टेज और करंट दोनों सेम फ़ेज़ में रहते हैं, दोनों समान कला में रहते हैं। अर्थात जैसे वोल्टेज डिफरेंस यानी वोल्टेज, अल्टरनेटिंग वोल्टेज और अल्टरनेटिंग करंट एक दूसरे से कह रहे हों कि दोनों की वैल्यू घटेगी तो साथ घटेगी, दोनों की वैल्यू बढ़ेगी तो साथ बढ़ेगी, हम साथ साथ हैं। अब देखिए फिगर भी देख रहे हैं, ये फिगर, ये जो साइनसोइडल वर्क है, कर्व है, ये बता रहा है कि दोनों वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस यानी वोल्टेज डिफरेंस और करंट दोनों साथ साथ चल रहे हैं। तो ये रेजिस्टेंस की बात थी। और आर का फॉर्मूला था V is equal to I R, R is equal to V upon I. आज फिर हमने बात की थी एल सर्किट की, एक ऐसे सर्किट की जिसमें रेजिस्टेंस है, केवल इंडक्टेंस है। और उस सर्किट को मैंने ध्यान से आपको बताया भी था, मैंने बताया था कि इस सर्किट में जैसे वोल्टेज डिफरेंस करंट से कहता हो कि वोल्टेज कह रही है करंट से कि मैं आगे चलती हूँ, आप मेरे पीछे आओ। कितना पीछे आओ? 90 डिग्री। यानी केवल एल वाले सर्किट में जो वोल्टेज है वो करंट से 90 डिग्री आगे होती है। या दूसरे शब्दों में मैं कह सकता हूं कि करंट वोल्टेज से 90 डिग्री पीछे होती है। और केवल एल वाले सर्किट में धारा के मार्ग में जो अवरोध लगता है, जो ऑब्स्टेकल लगता है, उसे हम कहते थे inductive reactance. The opposition of a flow of current in a inductive circuit is known as the inductive reactance. उसे मैंने एक्सएल से डिनोट किया था और एक्सएल की वैल्यू थी ओमेगा इंटू एल, प्रेरण प्रतिघात। आज मैं बात करता हूं तीसरे सर्किट की जिसमें केवल कैपेसिटर लगा है। और देखिए क्या हो रहा है इसमें, इसमें कौन आगे है, देख, ध्यान से देखिएगा, इसमें करंट आगे है और वोल्टेज पीछे है। देखिए आप, एक साइकिल पूरी हुई है और एक साइकिल के पूरे होने पर क्या आपको पता लगेगा, यहाँ पर जैसे ही एक साइकिल पूरी होती है तो करंट आगे है 90 डिग्री और वोल्टेज पीछे है। यानी अगर किसी सर्किट में केवल सी है, सी अर्थात केवल धारिता है, संधारित्र कैपेसिटिव है, कैपेसिटर है, तब उस सर्किट में करंट वोल्टेज से 90 डिग्री आगे होती है। या आप कह सकते हैं कि वोल्टेज करंट से 90 डिग्री पीछे होती है। The voltage lags behind the current by an angle of 90 degree. और इस स्थिति में जो ये वैल्यू होती है रेजिस्टेंस की, उसे हम कहते हैं कैपेसिटिव इंडक्टेंस। उसे कैपेसिटिव इंडक्टेंस बोलते हैं XC. XC is equal to होता है one upon omega C. Omega की वैल्यू टू पाई एफ, यानी फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी उतना ही एक्सी का मान जो होगा वो आ, कम होगा। फ्रीक्वेंसी के बढ़ने पर एक्सी की वैल्यू कम होगी और करंट की वैल्यू बढ़ेगी। और कैपेसिटी के बढ़ने पर क्या होगा, कैपेसिटी के बढ़ने से भी एक्सी की वैल्यू कम होगी और करंट की वैल्यू बढ़ेगी। इस प्रकार आज हमने रेजिस्टेंस की बात की, आज हमने इंडक्टेंस की बात की, आज हमने कैपेसिटी कैपेसिटेंस की बात की। और कैपेसिटेंस को मैं आपको फिर से एक बार क्लियर करना चाहूँगा कि अगर किसी सर्किट में केवल कैपेसिटेंस है तब क्या हो रहा है, आप बहुत ध्यान से देखिएगा, आगे कौन जा रहा है, करंट, किससे, वोल्टेज से। कितना आगे है, 90 डिग्री। जैसे करंट वोल्टेज से कह रही हो, अल्टरनेटिंग करंट कह रही है कि नहीं आ, केवल सी वाले सर्किट में मैं आगे जाऊँगी और वोल्टेज तुम मेरे पीछे पीछे आओ, 90 डिग्री पीछे पीछे आओ। और इसका जो इंडक्टेंस है वो है एक्सी, और एक्सी की वैल्यू है one upon omega C, omega means two pi F और one upon two pi F C. जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी एक्सी की वैल्यू उतनी ही कम होगी और करंट की वैल्यू उतनी ही ज़्यादा होगी। इस प्रकार केवल आर वाले सर्किट में वोल्टेज और करंट क्या कहते हैं आपस में, वोल्टेज और करंट कहते हैं आपस में हम साथ साथ हैं, हमारे बीच कोई भी फेज डिफरेंस नहीं है, यह आर सर्किट कहता है। एल वाले सर्किट में आपको बताया था, एल वाले सर्किट में वोल्टेज आगे है, करंट पीछे है। और सी वाले सर्किट में क्या है, सी वाले सर्किट में करंट आगे है, वोल्टेज पीछे है। इस प्रकार आज आपने तीनों सर्किट का हमने रिवीजन किया, आपको समझ आया होगा।